Hello friends, welcome to our new video of Vodafone Idea. तो फ्रेंड्स, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स Vodafone Idea के शेयर के बारे में आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं, जिसका पार्शियल इन्फॉर्मेशन हमने पिछले वीडियो में ऑलरेडी प्रोवाइड किया था। आज का सेशन अगर हम देखेंगे फ्रेंड्स, 17.67 तक हमें जो है शेयर जाता हुआ नजर आया। काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिली थी, 4% से भी ज़्यादा की तेज़ी, बट उसके बाद थोड़ी बहुत गिरावट हमें देखने को मिली। बट क्या वो बड़ा अपडेट है जिसको हमें डेफिनेटली रिव्यू करना चाहिए, वो हम स्टार्ट करते हैं जल्दी से विदाउट वेस्टिंग अ टाइम। तो फ्रेंड्स, आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हो कि Supreme Court agrees to listen to Vodafone Idea's plea on AGR computation. Friends, क्या है ये एजीआर कंप्यूटेशन और इसके चलते शेयर में तेजी क्यों देखने को मिली आज के सेशन में? तो सबसे पहले फ्रेंड्स, जो एजीआर ड्यूज मल्टीपल कंपनीज को डॉट ने जो है असाइन किए थे 2021 में, उसी से रिलेटेड यहाँ पे डिस्कशन किया जा रहा है। तो वो ड्यूज Vodafone Idea का ऑलमोस्ट 58,000 करोड़ के आसपास का था और वो Vodafone Idea के मैनेजमेंट के हिसाब से ज़्यादा था, और उसी के लिए जो है यहाँ पे कोर्ट में जो है उन्होंने फाइल करी थी कि जो एजीआर ड्यूज कंप्यूटेशन है उनको जो है रिव्यू किया जाए, ताकि यहाँ पे कहीं ना कहीं Vodafone Idea को उसमें थोड़ी सी ईज देखने को मिली। तो जल्दी से अभी इन डिटेल इस न्यूज़ को देखते हैं कुछ अनदर अपडेट्स के साथ। तो स्क्रीन पे आप देख सकते हो, Citi maintain buy on Vodafone Idea stock as Supreme Court agrees to consider plea on AGR dues sees 39% upside. मतलब यहाँ पे सिटी ने जो है बाय रेटिंग मेंटेन करी Vodafone Idea के लिए, और करंट लेवल से जो है यहाँ पे सिटी एक्सपेक्ट कर रहा है कि 39% से यहाँ से आगे जो है अपसाइड मोमेंटम आ सकता है। Actually one of the biggest जो है वर्ल्ड्स इन्वेस्टमेंट फर्म है ये, जो यहाँ पे बाय रेटिंग बता रही है Vodafone Idea के ऊपर, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है कि Citi said there is a potential reduction of the dues in the event of favourable outcome is around 30,000 to 35,000 crore के आसपास का जो है यहाँ पे रिडक्शन आ सकता है जो एजीआर ड्यूज है उनमें, और उसी के चलते जो है यहाँ पे इन्होंने बाय रेटिंग दी है। और यहाँ पे इन डिटेल देखते हैं कि किस तरीके से जो है यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है क्या इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो Vodafone Idea की ड्यूज है करंटली वो है 58,254 करोड़, और उनमें से जो है यहाँ पे कोट किया जा रहा है कि ऑलमोस्ट यहाँ पे 30,000 करोड़ टू 35,000 करोड़ का जो है रिडक्शन आ सकता है। गवर्नमेंट कहीं ना कहीं थोड़ी सी ईज दिखा सकती है Vodafone Idea को लेके, और उसी के चलते जो है यहाँ पे बाय रेटिंग मेंटेन की गई है इस इक्विटी फर्म की तरफ से। और यहाँ पे जो है इसी रिडक्शन ऑफ अमाउंट को जो है यहाँ पे फेवरेबल बोला जा रहा है Vodafone Idea के लिए, because it will be difficult position for Vodafone Idea to survive with such huge dues. क्योंकि Vodafone Idea ने क्या बोला है यहाँ पे आप देखिए, Prohibiting even the correction of the clerical and arithmetical errors in the demand, foreclosing any reduction of the amount payable by thousands of crores of rupees and further imposing penalty on the interest on penalty is highly unjust. तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि जो अमाउंट यहाँ पे जो दी गई है उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे एरर्स Vodafone Idea को दिख रहे हैं और ये 2021 में ही उन्होंने बताया था। तो वही हियरिंग के लिए जो है यहाँ पे कोर्ट ने कह दिया है कि वो रेडी है इसको रिव्यू करने के लिए और उसी के चलते जो है हमें Vodafone Idea में एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली। तो यही डिटेल्स थे फ्रेंड्स Vi के बारे में। Thank you for watching this video.